तो मैं उपाय बताने वाला हूँ वो बहुत ही शांदार उपाय है देगे मित्रों जो लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे हैं और तो मैं आपको कुछ ऐसे उपाय बताने जा रहा हूँ अगर वो उपाय आप कर लेंगे तो आपको लाइफ में रिजल्ट मिलेंगे मिल होंगे मैं आपको हर बार अलग-अलग उपाय बताता हूँ और काफी अच्छे-च्छे सटी उपाय बताता हूँ लेगे मित्रों आज जो मैं उपाय बताने वाला हूँ वो बहुत ही शांदार उपाय है देगे मित्रों जो लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे हैं न मित्रों आपको सबसे जरूरी क्या है थोड़ी बहुत basic astrology की knowledge होना बहुत जरूरी है तो उसके लिए पीछे जाके मेरे basic astrology की जो कुछ वीडियो मैंने बनाए है वो जाके देखें मित्रों और उसके बाद इस उपाई को करें लेकिन मैं promise करता हूं अगर यह उपाई कर लेंगे जैस शेरा मित्रों अरिखें मित्रों शुरू करते है इस वीडियो को मित्रों जैसे की मेरे पुछले वीडियो में मैंने आपको बताया एक से लेके 9 तक में जो number होते हैं ये attitude कोनगोन से ग्रह के होते हैं अच्छा आपको यह भी पता होगा कि एक से लेड़े बारत की जो होती है वो कौन-कौन सी राश्या होती है जैसे एक राशी जो एक नंबर है वो मेश राशी का होता है दो नंबर वर्ष राशी का होता है तीन नंबर मिथुन राशी का और छे नंबर कन्या राशी का होता है साथ नंबर तुला राशी का होता है आठ नंबर वर्षिक राशी क के अलबा है मित्रों जैसे को आपको यह कूंड़ी बना लें मित्रों जब आप कूंड़ी बना लेंगे मित्रों तो कुंड़ी में आपको यह नजा जाएंगे कि आपका लगन क्या है आपके जो जितने भी घर है आपके कुंडली में डले हुए हैं आपको देखना क्या है मित्रों आपको यह देखना है सबसे पहले आपका लगन जो है वो लगन देखना है और उस लगन पे क्या नंबर डाला हुआ है यह देखना है आपको लगन में जो प 1111 नंबर लिखा हुआ है पहले नंबर पे इसका मतलब इस बंदेगा जो मी क५ुम्ब लगन आप मित्रों आफ को करना क्या है ग्यारवे घर जाना है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दज, ग्यारा नंबर जो है, ग्यारवे नंबर के घर में आपको देखना है, क्या नंबर लिखा हुआ है, जैसे जो मैं कुंडली दिखा रहा हूँ, उसमें ग्यारवे नंबर पे आपको नो नंबर लिखा हुआ है, मैं त जो भी आपको जाब करना है उनके मंट्र का आपको जाब करना Harvard ve गरल्ब जो भी आपके ग्यारवे घर में जो भी राशी बैठी हु 있습니다 वह उसरा συ जो स्वामी है उनके मंत्र का आपको जाब करना इ Originally मित्रों, उनके मंत्र का आप कैसे जाप करेंगे मित्रों, उनके मंत्र का आपको जाप ये करना है, उसके लिए मैं आपको ये पताता हूँ, कौन से ग्रह का कौन सा मंत्र है, मैंने एक पहले वीडियो बना है, उसका लिंक में दुबार आपको दे दूँगा, कि कौन से ग्रह यह आपकी desire को पूरती करता है, आपकी जो इच्छा है, मनो कामना है, उसको पूरी करता है, तो आपको इस ग्रह को बल देना है मित्रों, इस ग्रह को बल देने के लिए सबसे बड़िया तरीका है, जिसका कोई side effect नहीं है, उस ग्रह के मंतर का उच्चारण करना मित्रों, यह म इच्छा है वो पूरी होनी शुरू हो गई है और उसकी व्यवस्ता बननी शुरू हो गई है और उस दिशा के अंदर जो इस श्रष्टी है यह जो यूणिवर्स है वो आपको सपोर्ट करके उस दिशा में आपको बढ़ाने में लगी हुई है मित्रों दीरे दीरे उसको स्वामी वही सब कुछ पूरी करेगा मित्रों उसको पकड़ लीजिए जितना आप उसका मंतर जाप करेंगे जितना आप उसको मजबूत करेंगे आपकी लाइफ में ग्रोथ आती जाएगी आपकी ग्रोथ को कोई भी रोक नहीं पाएगा मित्रों तो मित्रों सिर्फ इतना अगर आप आपको कोई confusion हो वैसे बहुत simple है जैसे मैंने कुंडले में बताया फिर भी आपको कोई confusion हो तो आप मुझे comment करके बताएं मैं आपको reply करके बताऊंगा कि आपका कोन सा राशी वहां पैटी हुई है और उस राशी का मंदर जाप क्या है मित्रों जैश्री राम मित्र